नमस्कार साथियों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जैसे ही वर्ग दो जो शिक्षक पात्रता परीक्षा है मध्य प्रदेश, वह उसका डेट आएगा, मैं आपको तुरंत ही अपडेट दूँगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जितने भी साथी नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जो भी एक्टिविटी होती है पीईबी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा, मैं आपको तुरंत तत्काल उसकी सूचना इस चैनल के माध्यम से पहुंचाऊंगा। तो ये आप देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षण के लिए पात्रता परीक्षा 2018 संचालन एवं भर्ती नियम पुस्तिका, तो ये जो बुकलेट है वो जारी कर दी गई है पीईबी के द्वारा। तो आपने जैसा कि इसमें लिखा तो आवेदन की तिथि, तो आपने आवेदन अट्ठाईस नौ दो हज़ार अठारह को किया था। ये सारी चीज़ें पुरानी हैं। जो परीक्षा शुल्क थी वो पाँच सौ लगी थी, ढाई सौ रुपये पर प्रश्न पत्र लगा था, ये आप देख रहे हैं। फिर लिखा है ऑनलाइन परीक्षा पद्धति की समय सारणी। तो अब मेन पॉइंट पर आते हैं, या मुख्य जो बिंदु है उस पर, तो उसमें लिखा है कि परीक्षा का जो दिनांक है एवं दिन है वो है 16 फरवरी 2019 से प्रारंभ, यानी 16 फरवरी से ये एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है। और परीक्षा जो होगी वो दो पाली में संपन्न होगी, एक फर्स्ट और सेकंड में। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि कुछ लोग अभी इसका वर्ग एक वाला देने गए थे, तो उसमें जिस प्रकार से एग्ज़ाम हो रहा है उसी प्रकार से इसमें भी होगा। यहाँ लिखा है कि सात तीस से नौ बजे तक ये रिपोर्टिंग टाइम है। तो रिपोर्टिंग टाइम में साढ़े सात बजे से नौ बजे तक आप किसी भी समय, यानी आठ बजे साढ़े आठ बजे तक आप एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँच सकते हैं। ऐसा अभी जो वर्ग एक का एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी ऐसा हुआ था। बट ये कोशिश ये करें कि ट्रैफिक की वजह से कभी-कभी दिक्कत आती तो आप एग्ज़ाम सेंटर पहले ही पहुँच जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। फिर लिखा है महत्वपूर्ण निर्देशन जो पढ़ने का समय है तो वो नौ बीस से नौ तीस तक, यानी आपको जो कंप्यूटर है स्टार्ट करने के लिए कह दिया जाएगा तो नौ बीस से नौ तीस बजे तक, यानी साढ़े नौ बजे तक कंप्यूटर को आप स्टार्ट करके उसमें रोल नंबर रहेगा, आपको पासवर्ड दिया जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको नौ से नौ तीस बजे तक दी जाएंगी। और ये दस बजे तक, मतलब दस मिनट तक आप इनको पढ़ सकते हैं। जैसे ही नौ तीस होता है तो आपको जो पासवर्ड मिलेगा उस पासवर्ड को आप जैसे ही इंटर करेंगे नौ तीस पर, तो नौ तीस पर जैसे ही इंटर करेंगे तो आपके सामने जो एग्ज़ाम का जो पेपर है वो खुल जाएगा और उस पर आप चार ऑप्शन में से एक पर क्लिक करते जाएं और आगे बढ़ते जाएंगे। तो ये प्रोसेस है आपके एग्ज़ाम देने की। तो ये आप देख रहे हैं। अब इसमें टिप्पणी दी गई है तो ये सूचना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो एग्ज़ाम सेंटर हैं या परीक्षा केंद्र हैं वो कहाँ कहाँ गए हैं। तो भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, नीमच, रतलाम, मंदसौर, सागर, सतना, खंडवा, गुना, दमोह, कटनी, सीधी, छिंदवाड़ा और बालाघाट। तो अभी आप देख रहे थे कि जबलपुर भी रहा है एग्ज़ाम सेंटर, भोपाल भी रहा है, सागर भी रहा है वर्ग एक का। तो इस तरह से ये भी। और आप देख लें कि ये जो डेट है वो पाँच दो दो हज़ार उन्नीस, यानी आज के दिन ही ये पुस्तिका क्या की गई है, जारी की गई है। तो इसमें सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप मध्य प्रदेश से संबंधित जितने भी लगभग क्वेश्चन हैं, दो पाँच क्वेश्चन तो वो पढ़ लें, क्योंकि वो क्वेश्चन इसमें आ रहे हैं। बाकी आपकी बाल विकास है, ये सारी चीज़ें जो भी आपका सिलेबस है वो उसको देख लें और उसको आप अच्छी तरह से पढ़ लें। क्योंकि कंप्यूटर पे एक तो ये है कि मैथ वाले स्टूडेंट को ज़्यादा दिक्कत आती है, आपको एक पेपर पेन लेके जाना है एग्ज़ाम हॉल में जहाँ कंप्यूटर पर टेस्ट होगा, तो उसके लिए जब आप पहुँचेंगे तो आपको पेन लेके जाना है, वहाँ आपको एक पेज दिया जाएगा। तो पेज पे आपको उस पर देखते जाएँ स्क्रीन पे कि क्या क्वेश्चन है, उसको अच्छी तरह से देखें और पेन की सहायता से उस पेपर पे जो आपको पेपर दिया जाएगा ब्लैंक वाइट कलर का, उस पर आप उसको सॉल्व कर लें। तो ये आपके लिए अच्छा है कि आप सॉल्व करके ही क्वेश्चन को टिक करें। और बाल विकास को अच्छी तरह से पढ़ें और हिंदी, इन सारी चीज़ों के हाँ और नहीं वाले जो जवाब होते हैं उनको ध्यान से पढ़ें, क्योंकि इसमें ये है कि कुछ जो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है और हम ये कर देते हैं कि क्या इसमें से सही है, तो ये क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो जाते हैं। और आपका रिज़ल्ट उसी पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे और कि सबमिट बटन पे, तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो सबमिट करने के बाद प्रोसेस होगी और आपका रिजल्ट यानी जो डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे उसमें से आपने कितने सही किए हैं वो सारा डिटेल उस पर लिख के आ जाएगा। तो वो लास्ट में जब आप सबमिट करते हैं तो उस समय देख लें कि मैंने इतने क्वेश्चन अटेंड किए थे और इसमें से इतने मेरे नंबर आए हैं, तो नंबर का रिजल्ट भी तुरंत वहीं प्राप्त हो रहा है। ये सारी चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। और आप हमारे इस YouTube channel present time activity को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी इस परीक्षा से संबंधित बदलाव या कुछ भी रहा कि क्या ले जाना है, क्या है, कैसा पेपर आएगा, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्या न्यूज़ रही है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।